बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदी मीडियम के number one channel SHUBHAM CLASSES में। जैसा कि जानते हैं मेरा नाम सुनील चौधरी है और बिल्कुल बच्चों आप लोग की डिमांड पे हम लोग क्या लाए, याद करिए बोर्ड पे देखिए क्या है, बिल्कुल सही पकड़े, पार्ट टू। पार्ट टू मेरे बच्चे बहुत ज्यादा डिमांड कर रहे थे, खासकर संजना और पूजा। संजना का थोड़ा सा कमेंट भी था कि सर प्लीज सर आप सिर्फ वही टॉपिक पढ़ाइए जो हम लोग के बोर्ड एग्जाम में आने वाला है, क्योंकि सर दो तीन पेज रोज हो जा रहा है, मुझे लिखना बहुत ज्यादा पड़ रहा है, हाथ दर्द करे तो बिल्कुल बेटा आज से आपकी सारी समस्याएं खत्म। आज से हम आपको सिर्फ रिड्यूस सिलेबस हटाकर ही पढ़ाएंगे, क्योंकि रिड्यूस सिलेबस आपको याद रखना है कि इस चैप्टर का जो रिड्यूस सिलेबस है हैलोएल्केन और हैलोएरीन का, उसमें प्रारंभिक अवधारणाएं नहीं पढ़नी, डाइक्लोरोमीथेन नहीं पढ़ना, ट्राइक्लोरोमीथेन नहीं पढ़ना, टेट्राक्लोरोमीथेन नहीं पढ़ना, आयोडोफॉर्म नहीं पढ़ना, फ्रीऑन नहीं पढ़ना, डीडीटी और पर्यावरण पर प्रभाव, ये सारी चीजें हमको नहीं पढ़नी। तो हम भी इसको नहीं पढ़ाएंगे, हम भी आप आपके सिर्फ 70% को ही टच करेंगे, क्योंकि जैसा कमेंट्स आ रहा था कि प्लीज सर हम नॉलेज के साथ साथ टॉप करना है, तो बिल्कुल बेटा आप बिल्कुल सही Batch में है, जीरो से हीरो, आपको टॉप करना ही है। और उम्मीद करेंगे हमारे जितने बच्चे सब 95% ऊपर मार्क्स लाएंगे। ठीक है, तो आइए हम लोग बात करेंगे आज के चैप्टर की, और आज का चैप्टर है हैलोएल्केन और हैलोएरीन। एक छोटी सी झलक दिखाएं तो आप याद रखिएगा कि जब हैलोएल्केन की बात करेंगे तो हैलोएल्केन को समझा जाए एक छोटा सा फंडा से, तो याद रखिए खुली श्रृंखला। अगर बच्चों याद होगा आपको इलेवेंथ में पढ़े होंगे कि श्रृंखलाएं दो प्रकार की थी, खुली श्रृंखला और बंद श्रृंखला। इसी में हम लोग को क्या पढ़ने हैं, आईयूपीएसी नेम। कुछ याद आ रहा है? याद करिए, meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, कुछ याद आ रहा है? ये सारी चीजें हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं क्लास इलेवेंथ में। अगर फिर भी मेरे बच्चों को कोई डाउट्स होगा तो प्लीज मुझे मैसेज कीजिएगा, हम आपके डाउट्स को सॉल्व करेंगे। और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं क्या, पार्ट टू। कुछ बच्चों की शिकायत थी कि सर प्लीज आप ऑनलाइन रखे पढ़ाया करिएगा, हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करने होते हैं, तो बिल्कुल बेटा हम ऑनलाइन हैं, आप चाहो तो मुझे डिस्कस कर सकते हो। और बहुत सारे बच्चे मुझे टेलीग्राम पे भी है जुड़े हैं, तो आप टेलीग्राम पे भी मुझसे मैसेज पूछ सकते हो, अपने डाउट्स भेज सकते हो और होमवर्क भेज सकते हो। जैसे कि सबसे अगर हम अच्छे बच्चों की बात करें तो चार मेरे बच्चे हैं जो हमेशा टेलीग्राम पे मैसेज करते हैं। फर्स्ट नंबर पे पूजा, संजना, आंचल और सुरजीत, ये चारों के चारों बच्चे रोज के रोज होमवर्क और बाकी चीजें भेज रहे हैं, अपने डाउट्स क्लियर करा रहे हैं। और जिन बच्चे अगर नहीं पता है वो जल्दी से कनेक्ट कर लीजिए, अपने डाउट्स को बताइए।
हैलोएल्केन के बाद अगर हम बात करेंगे क्या, हैलोएरीन, तो हैलोएरीन के लिए समझना होगा आपको बंद श्रृंखला। तो श्रृंखलाएं कितनी हो गई, दो, खुली श्रृंखला और बंद श्रृंखला। अगर आपको याद होगा तो इसमें आप लोगों ने पढ़ा था एल्कील ग्रुप, याद करिए आपने पढ़ा होगा बच्चा एल्कील समूह, जिसका छोटा सा फॉर्मूला आपको याद होगा। ये थोड़ा सा रिवीजन करा रहे कि इस चैप्टर को पढ़ाने में कोई प्रॉब्लम ना हो और हमारे सारे बच्चों को सारी चीजें आए। याद करिए फॉर्मूला था C N H two N plus one, और इसमें क्या जोड़ते थे, अनुलग्न क्या, एन। अब हमारे पास नंबर ऑफ कार्बन हम लोग को याद है कि कार्बन एक है तो मेथ, दो है तो एथ, तीन है तो प्रोप, चार है तो ब्यूट, पांच है तो पेंट, छह है तो हेक्स, सात है तो हेप्ट, आठ है तो ऑक्ट, नौ है तो नोन, और बच्चा अगर दस है तो डेक। इन्हीं को हम लोग याद किए थे किस नाम से, आईयूपीएसी पद्धति, जिसको याद करने का तरीका आपको बताया था कि इस पद्धति के अनुसार किसी भी यौगिक का नामकरण किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म है international union of pure and applied chemistry. अगर हम बात करें अपने ग्रुप की तो हमारा ग्रुप क्या है, हैलोएल्केन। अगर हैलोएल्केन का क्रियात्मक समूह देखा जाए, क्या क्रियात्मक समूह, तो क्रियात्मक समूह की बात करेंगे तो यह होता है आर एक्स। सर ये एक्स क्या है? बेटा एक्स ही तो है हैलोजन तत्व। अगर आपको याद होगा तो हैलोजन तत्व हम लोग याद किए थे कितने, याद करो, कुछ याद आ रहा है? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। फिलहाल ये चार आप याद करिए और इन चारों में से कोई एक हम इस पोजीशन पे रखेंगे जब हम बात करेंगे हैलोएल्केन। और आपको बताया कि हैलोएल्केन एक प्रकार की क्या है, खुली श्रृंखला। जैसे सोचिए बच्चा कि अगर हम कार्बन रखे एक तो फॉर्मूला ले लो, C N H two N plus one, N की वैल्यू हो गई एक, तो C one H two into one plus one, C one H two plus one मतलब सी एच थ्री। और ग्रुपिंग में बताया कि इसके साथ एक्स जोड़ दीजिए, कोई एक तत्व ले लीजिए, मान लीजिए हम सी एल ही ले ले रहे हैं, तो यहां पे एक सी एल रखेंगे, मतलब कार्बन के चारों तरफ तीन हाइड्रोजन के साथ एक क्रियात्मक समूह आ रहा है जो क्या है, Cl। यह कहा जाए कि एक हाइड्रोजन को विस्थापित करके जिस क्रियात्मक समूह का प्रयोग करते हैं उसे हैलोजन तत्व कहते हैं या हैलोएल्केन। उसी तरह अगर हम बात करें हैलोएरीन की, तो याद रखिएगा बच्चा कि जब हैलोएरीन की बात होती है तो थोड़ा सा दिमाग लगाइए, बंद समूह मतलब बंद श्रृंखला। अब बंद श्रृंखला आते ही इसका एक छोटा सा फंडा आपको बता रहे हैं कि क्या याद रखना है, एरोमेटिक यौगिक, एरोमेटिक यौगिक या तो बेंजीन समूह जैसे सी सिक्स एच फाइव और X, इस X की जगह हमें रखना है चारों में से पांच, एक फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, इन चारों में से एक रखिए। तो मान लो हम इसके बेंजीन को ग्रुप को ऐसे भी बना सकते हैं, double bond, single bond, double bond और एक X, X मान लो Cl ही ले रहे हैं क्योंकि पिछले वाले में भी हमने Cl लिया। या इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, या छह कार्बन थे तो छह कार्बन को ऐसे अरेंज करो, double bond, single bond, double bond, single bond, double bond, single bond. यहां पे हमने रखा chlorine, H H H H H। इन तीनों यौगिकों को बेंजीन समूह या एरोमेटिक यौगिक कहते हैं। इनकी संरचना को केकुले संरचना के नाम से जानते हैं। बताइए अगर बच्चों यहां तक क्लियर है तो बताइए, फिर हम आगे की क्लास स्टार्ट करें। और उम्मीद करते हैं हमारे सारे बच्चों को यहां तक कोई भी डाउट नहीं होगा, है ना? बहुत अच्छे। तो चलो हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास हमारा पहला टॉपिक है इंट्रोडक्शन, परिचय। हेडिंग बनाइए बेटा, परिचय। अगर हम परिचय की बात करें तो हम लोग के पास क्या है? हाइड्रोकार्बन। तो देखिए कहा गया कि हाइड्रोकार्बन मतलब ऐसा यौगिक जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बना हो, तो हाइड्रोकार्बन के वे हैलोजन व्युत्पन्न के वे हैलोजन व्युत्पन्न, मतलब जो हैलोजन से मिलकर बने हो, उत्पन्न मतलब व्युत्पन्न, जो एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन से प्राप्त होते हैं, जो एलिफैटिक। अब बेटा एलिफैटिक का मतलब
दोस्तों अगर आप क्लास 11 12 के स्टूडेंट हो या फिर इस साल 12 पास आउट किया और आपका सपना है 2022 नीट एग्जाम को क्रैक करना, तो आप सभी के लिए मेरे पास एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। इंडिया के नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी पर 17 सितंबर और 15 सितंबर से बहुत ही स्पेशल बैचेस शुरू हो रहे हैं, जिसमें आपको इंडिया के वो टीचर पढ़ाएंगे जिनके पढ़ाए हुए बहुत सारे स्टूडेंट नीट में टॉप रैंक ला चुके हैं। ये बैच स्टार्ट हो रहा है 15 सितंबर से, AIIMS ranker batch, Samrat batch, Medhavi batch और 17 सितंबर से भी NEET dream team batch, scholar batch and Saakar batch. अगर आप चाहते हो कि आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर लाइव पढ़ाएं, आपको टेस्ट सीरीज मिले, क्विजेस मिले और आपका स्ट्रक्चर कोर्स में सिलेबस कंप्लीट कराया जाए, तो ये बैच आपके लिए। जितने भी स्टूडेंट नीट को लेकर सीरियस है कि 2022 में उन्हें अच्छे कॉलेज में एडमिशन पाना है, तो ये बैच आपके लिए। डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हो। और अगर आप स्क्रीन पर जो कोड दिख रहा है SHUBHAMUP10, ये कोड यूज करोगे तो आपको टोटल फीस से 10% डिस्काउंट तुरंत देखने को मिलेगा। तो जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप भी नीट एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो आज ही इस बैच में जुड़कर अपनी तैयारी शुरू करें।
क्या है? बिल्कुल सही जो आप याद किए थे, क्या? खुली श्रृंखला। ठीक है, क्या कहा कि हाइड्रोकार्बन के वे हैलोजन व्युत्पन्न जो हैलो, अ, एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन से प्राप्त होते हैं, हाइड्रोकार्बन से प्राप्त होते हैं, क्या कहलाते हैं? हैलोएल्केन कहलाते हैं, हैलोएल्केन कहलाते हैं। बताइए क्या ये बात दिमाग बैठ रही है? एक आध एग्जाम्पल हो जाए। चलो अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो सबसे पहला ही आपको याद आना चाहिए C S three B R, और दूसरा याद आना चाहिए C two H five C L. अब आपका एक छोटा सा काम है, हम बिल्कुल ऑनलाइन है, आप इसका आईयूपीएसी नाम लिखिए। जितनी जल्दी आईयूपीएसी नाम लिखेंगे उतनी जल्दी क्लियर होगा कि मेरे बच्चों को आ रहा है। और इसके अलावा आज की मेन टॉपिक लिख लीजिए क्या, हैलोएल्केन। आइए इसको डिस्क्रिप्ट से बताते हैं आपको। जल्दी से बच्चा आईयूपीएसी नाम लिखो, हम बिल्कुल ऑनलाइन हैं, आपकी चीजों को देख रहे हैं। फास्ट फास्ट लिखिए, हेडिंग बनाइए हैलोएल्केन। हैलोएल्केन यौगिक में, हैलोएल्केन यौगिकों में, बताइए क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? ऐसा यौगिक जो हैलोएल्केन के साथ हो, हैलोएल्केन यौगिकों में एल्केन के, एल्केन बेटा एल्केन याद आते ही तुरंत दिमाग जाना चाहिए क्या, C N H two N plus two है कि नहीं? एल्केन के मोनो, मोनो का मतलब एक, हैलोजन व्युत्पन्न, आप मोनो हैलोजन के नीचे अंडरलाइन कर दीजिए, व्युत्पन्न को क्या कहते हैं? मोनोहैल्केन, मोनो हैलोएल्केन कहते हैं। उम्मीद करते हैं मेरे बच्चों को समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आएगा तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में तुरंत कमेंट करिएगा, हम तुरंत रिप्लाई कर देंगे आपके डाउट्स का, ठीक है। चलिए एक छोटा सा नोट बताइए। अगर इनके सूत्र की बात करें तो जैसा शुरू में ही बता रहे थे कि इनका जो सामान्य सूत्र है वो क्या है, C N H two N plus one. अगर बात होगी इन्हें दिखाते किससे हैं, तो इन्हें दिखाते हैं आर एक्स से। अब सवाल ये होता है सर ये आर एक्स क्या है, तो बेटा याद रखिएगा कि जो आर है उसे ही तो कहते एल्किल समूह। आर को क्या कहते? एल्किल समूह। देखिए एल्कील समूह। और एक्स को क्या कहते हैं? हैलोजन तत्व। जल्दी से कॉपी कर लीजिए, हम बोर्ड से हट जा रहे हैं। जितनी जल्दी आप कॉपी करेंगे उतनी जल्दी क्लियर होगा, उतनी जल्दी हम लोग आगे चलेंगे। हैलोजन तत्व तो याद आती दिमाग में आने चाहिए चार, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। कोशिश कीजिएगा सब कोई एनसीईआरटी या जिसके पास जो भी बुक है वो खोल लीजिएगा, तो चीजें आपको और भी अच्छे से क्लियर होंगी। ठीक है, समझ में आ रहा है? चलिए आगे चलते हैं। एक छोटा सा फंडा या नोट ही करके लिख लो। इन्हें निम्न तीन प्रकार से व्यक्त करते हैं। अगर कोई आपसे पूछे वो तीन प्रकार क्या-क्या हैं, तो सबसे पहला कहिएगा प्राथमिक एल्किल हैलाइड, प्राथमिक एल्किल हैलाइड जिसे शॉर्टकट में एक डिग्री कहा जाता है। ठीक है, दूसरा प्राथमिक के बाद क्या, द्वितीयक एल्किल हैलाइड, मतलब फिर दिमाग लगाइए क्या, दो डिग्री। उसी तरह तीसरा तृतीयक एल्किल हैलाइड, तृतीयक एल्किल हैलाइड थ्री डिग्री। बताइए क्या ये बात दिमाग में बैठ रही है? अब सवाल होता है सर इसको हम लिखेंगे कैसे? बेटा इसको लिखने के लिए हम इसको आर, आर डैश, अब जाहिर सी बात है आर डबल डैश से प्रदर्शित करेंगे। अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो यह कहा गया कि कार्बन के चारों तरफ चार हाइड्रोजन होने चाहिए। अब इन चार हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन को निकाल दीजिए तो कितना बचा?
याद करिए कितना बचा, एक कार्बन, तो हम आर ले लेते हैं सी, एक एच, एक एच, और यहां पे कोई एक क्रियात्मक समूह, ओ, ओ, क्रियात्मक समूह तो एच हो, एक्स होगा ना, तो ये हो गया हमारा क्या, प्राथमिक एल्किल हैलाइड या आर। उसी तरह अगर हम आर डैश की बात करेंगे तो अब दो हाइड कार्बन में से हाइड्रोजन को निकालिए, तो यहां तो सेम एक्स बचा और नीचे आ गया एच। उसी तरह यहां पे तीन हो गया तो R C R dash R double dash और एक्स, ये एक्स हो गया क्रियात्मक समूह। बताइए, तो इस प्रकार हमने क्या पाया कि बेसिकली अगर हम हैलोएल्केन की बात करते हैं तो तीन चीजें आती हैं, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। अगर प्राथमिक एल्किल हैलाइड को समझा जाए तो एक डिग्री, द्वितीयक को समझा जाए तो दो डिग्री और तृतीयक को समझा जाए तो तीन डिग्री। शॉर्ट ट्रिक, शॉर्ट ट्रिक क्या दिखा कि इनको क्या कहते हैं, आर, आर डैश और आर डबल डैश के नाम से जानते हैं। इतना कॉपी हो जाए तो आप लिखिए कमेंट बॉक्स में यस सर, ठीक है। अगर बच्चों वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक्स करिएगा, क्योंकि आप जानते हैं लाइक्स करते हैं तो मुझे एनर्जी मिलती है। तो जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी इसको कॉपी करिए और लाइक्स करिए, ठीक है। चलिए अच्छी बात है, यहां तक क्लियर है। आइए उसके बाद एक छोटा सा चीज बता रहे हैं, उसको याद कर लीजिएगा। लिखिए हैलोएल्केन के सामान्य तथा आईयूपीएसी नामकरण। हैलोएल्केन के सामान्य तथा आईयूपीएसी नामकरण, ये बेटा बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीजें आ रही हैं तो समझ लेना इस चैप्टर का बेड़ा पार है, और हम जानते हैं कि हमारे बच्चों को ये चीजें आएंगी ही आएंगी, ठीक है। समझ में आ रहा है? चलिए अच्छी बात है कि समझ में आ रहा है। आइए नामकरण किया जाए जल्दी से। हम सबसे पहले बात करेंगे कॉलम की। तो सबसे पहले में हम लिख लेते हैं अणुसूत्र व संरचना, सूत्र एवं संरचना।
दूसरे वाले में सामान्य नाम एवं प्रकार, सामान्य नाम एवं प्रकार, और तीसरे वाले में जो हमको जानना है आईयूपीएसी नाम। चलिए स्टार्ट हो जाइए एकदम अच्छे से। ये हमारा सीरियल नंबर है। सबसे पहला क्या, CH3Cl। अगर CH3Cl को खोला जाए तो हम लोग क्या देखते हैं, CH3 single bond Cl। अब आपको इसका सामान्य नाम, प्रकार और आईयूपीएसी नाम बताना है तुरंत। जितनी जल्दी करेंगे उतनी जल्दी क्लियर होगा, ठीक है। ट्राई करिए, नहीं आएगा तो हम तो है ही हैं, हम कहां जाएंगे, हम आपकी सेवा में हमेशा तत्पर हैं। दूसरा C2H5Br, C2H5Br। तीसरा C3H7Cl, और चौथा हो गया C4H9Cl। कॉपी करिए बेटा, देखिए ध्यान से। अगर हम बात कर रहे हैं C2H5Br की, तो इसको कैसे तोड़ेंगे, ऐसे CH3 single bond CH2 single bond Br। उसी तरह जब C3HCl को तोड़ेंगे तो कैसे तोड़ेंगे, CH3 single bond CH2 single bond CH2 single bond Cl, ये हो गया एक। और दूसरी तरीके से हम इसको तोड़ सकते हैं क्या, CH3 का होल ट्वाइस CHCl, ठीक है। उसी तरह जब हम कार्बन 4 हाइड्रोजन 9 और Cl को तोड़ेंगे तो इसको हम लोग चार तरीके से तोड़ सकते हैं।
कैसे बेटा? पहला C H three C H two C H two एक दो तीन C H two C L. दूसरे वाले में उसको बीच में कर दीजिए C H three C H two C H C L और सी एच थ्री। इसके बाद क्या करिए, तीसरे वाले में पास कर दीजिए इसको, सी एच थ्री का whole twice C H C H two C L. और लास्ट वाले में क्या करिए, सी एच थ्री का होल थ्राइस सी सी एल। देखिए बेटा, चलिए ना हो तो एक आध दो बता देते हैं कि थोड़ा सा आइडिया लग जाए। अब हमसे कह रहा है क्वेश्चन कि हैलोएल्केन के सामान्य और आईयूपीएसी नाम बताइए। अगर इसको याद रखा जाए तो कार्बन है एक, हाइड्रोजन है तीन और यहां हो गया Cl। तो इसका सामान्य नाम सी एच थ्री है तो मेथिल और Cl है तो क्लोराइड। अब याद रखना है कि सर कैसे हो गया, तो क्लोरीन तो क्लोराइड, ब्रोमीन तो ब्रोमाइड, आयोडीन तो आयोडाइड और फ्लोरीन है तो फ्लोराइड। उसी तरह अगर आपको सी एच थ्री दिखे तो याद रखिएगा बच्चा, इसे मेथिल कहिएगा, और सी टू एच फाइव दिखे तो इसे एथिल कहिएगा। बताइए पहले ये बात समझ में आ रही कि नहीं मेरे बच्चों को? अगर ये बात समझ में आ रही है तो आप बोलिए यस सर बिल्कुल क्लियर है, समझ में आ रही है। ठीक है। इसके बाद हमने क्या देखा, प्रकार। तो कार्बन आप देखिए फंडा क्या कह रहा है कि एक ही है, एक क्रियात्मक समूह है, एक कार्बन है, तो क्या हो गया, एक डिग्री। आईयूपीएसी नाम, आईयूपीएसी नाम याद रखने के लिए पहले पूर्व लग्न, तो पूर्व लग्न में कौन, Cl, तो क्या हो गया, क्लोरो। कार्बन कट हो एक, एक पे मेथ और सिंगल बॉन्ड एन, तो क्या हो गया, क्लोरोमेथेन। बताइए क्या ये बात समझ में आ गई? आ गई तो यस सर में दीजिए, तो फिर हम आगे चलें। उसी तरह अगर हम इसकी बात करें तो देखिए एक और दो, दो कार्बन, तो दो कार्बन है तो एथिल और Br है तो ब्रोमाइड। अब आप याद रखिएगा यहां पे छोटी सी बात, Cl है तो क्लोराइड, Br है तो ब्रोमाइड।
यहां भी एक डिग्री है क्योंकि कार्बन एक ही जगह है, ये भी हमारी एक डिग्री हो गई। अब कार्बन दो है, ये एक है, तो क्या हो गया, बी आर है तो ब्रोमो और एथेन। बताइए क्या ये बात समझ में आ रही है आपको? किसका हो जाएगा क्या, ब्रोमोएथेन। आगे चले, देखो अब इस बार टोटल इसमें देखिए दो कार्बन था, इसमें एक दो तीन कार्बन, तीन कार्बन है तो तीन प्रोप, तो प्रोपिल, चाहो तो इसको एन प्रोपिल भी लिख सकते, कोई दिक्कत नहीं है। और सीएल है तो सीएल पे क्या, क्लोराइड। बताइए क्या ये बातें दिमाग में बैठ गई कि सीएल है तो एन क्लोराइड, मतलब ये भी हो गया एक डिग्री। लेकिन यहां क्या देख रहे हैं, इस C S three whole twice और सी एस सी एल है, अगर इसको तोड़ा जाए तो अगर इसको तोड़ा जाए तो देखिए यहीं पे बना दे रहे हैं, यहां बना दे रहे हैं, क्या ये कार्बन है बीच में रखो, एक हाइड्रोजन यहां रखो, एक क्लोरीन यहां रखो। अब सी एस थ्री का होल ट्वाइस मतलब यहां भी सी एस थ्री और यहां भी सी एस थ्री, तो क्या लग रहा है, आर डैश वाला लग रहा है, दो आ गए ना आर आर डैश। तो इस केस में आप लंबी श्रृंखला देखो इसको, ये वाला तीन कार्बन और सिंगल बॉन्ड पे ये, तो इसको क्या पढ़ेंगे, आइसोप्रोपिल क्लोराइड, आइसोप्रोपिल और क्लोराइड। अब यहां पे एक डिग्री लिखेंगे तो गलत हो जाएगा, क्यों? क्योंकि यहां पे आर है और आर डैश है, और आर डैश पे दो डिग्री, आर आर डैश पे तीन डिग्री। अगर हम इसके आईयूपीएसी नाम की बात करें बच्चा, तो देखिए इसका आईयूपीएसी नाम क्या है, देखो ध्यान से, आईयूपीएसी नाम क्या है इसका, देखिए एक पे था तो वन क्लोरो क्या, वन क्लोरो प्रोपेन, उसी तरह अगर हम इसकी बात करें आइसोप्रोपिल, तो देखिए एक दो तीन, तो दूसरे पे Cl, तो टू क्लोरो क्या प्रोपेन। इजी। बताइए क्या ये बात मेरे बच्चों को समझ में आ गई? अगर समझ में आ गई तो आप फिलहाल इन चारों को करिएगा, ये चारों आपके हो जाएंगे होमवर्क। मतलब आईपीएसी नामकरण, सामान्य विधि, और थोड़ी देर के लिए आप क्या करिए, अपने पेन को रख दीजिए, आइए समझ लिया जाए। हम लोगों ने आज देखा हैलोएल्केन, हैलोएल्केन का नामकरण देखा, हैलोएल्केन किसे कहते हैं ये बात समझ में आ गई। इसके पहले हम लोग स्टार्ट कहां से किए थे? स्टार्ट किए थे इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन में याद रखना है कि हैलोएल्केन बोलेगा तो खुली श्रृंखला है और हैलोएरीन बोलेगा तो बंद श्रृंखला है। आज से हम लोग पार्ट टू स्टार्ट किए। पार्ट टू इसमें पहला चैप्टर ये हैलोएल्केन हैलोएल्कीन, इसके तीस परसेंट टॉपिक नहीं पढ़ने, ये वो टॉपिक है जो हमको नहीं पढ़ने, इसलिए हम आपको ये सारी चीजें नहीं पढ़ाएंगे। इसके अलावा हम लोगों ने क्या देखा, कुछ छोटा सा रिवीजन कि जब एल्किल समूह होता है तो उसको C N H two N से कहते हैं, इसमें अनुलग्न लगता है एन और पूर्व लग्न लगता है क्या, इनके नाम F है तो फ्लोरो, Cl है तो क्लोरो, Br है तो ब्रोमो और I है तो आइडो। बताइए। उसी तरह कार्बन एक से दस याद कर लीजिए बच्चा, meth eth prop but pent hex hept oct non odec. अगर हमें याद रखना है तो इस आर को कहते हैं ये, और एक्स कोई भी क्रियात्मक समूह हम मान लिए यहां है Cl। उसके बाद हमने हैलोएरीन देखा, हैलोएरीन बंद श्रृंखला एक ग्रुप याद रखना है, एरोमेटिक यौगिक। एरोमेटिक यौगिक को बेंजीन समूह भी कहते, C six H five X, ये कुछ बेंजीन के रूप हैं जिनको हमको याद कर लेना है और उम्मीद करते हैं हमारे सारे बच्चों को ये चीज याद भी हो गई होगी। इसके अलावा हम लोगों ने क्या देखा परिचय, कि हाइड्रोकार्बन के वे हैलोजन व्युत्पन्न जो एलिफैटिक, एलिफैटिक मतलब खुली श्रृंखला, हाइड्रोकार्बन से प्राप्त होते हैं वो हैलोएल्केन कहलाते हैं। जैसे आपको बोला कि इसका आईयूपीएसी नाम लिखना है C H three B R, carbon एक हाइड्रोजन एक, तो क्या हो गया ब्रोमो मिथेन।
यहां कार्बन दो क्लोरीन एक, तो क्या हो गया? क्लोरोएथेन। उसी तरह जब हैलोएल्केन की बात करें तो हैलोएल्केन यौगिकों में एल्केन के मोनोहैलोजन व्युत मोनोहैल्केन कहते हैं, जिसका सामान्य सूत्र C N H two N होता है। इसे आर एक्स से दिखाते हैं। आर मतलब एल्कील समूह, जिसका फॉर्मूला यहां बोर्ड पे है। हैलोजन मतलब ये, इसमें याद रखिएगा पूर्व लग्न लगाते हैं। पूर्व लग्न एफ है तो फ्लोरो, सी एल है तो क्लोरो, बी आर है तो ब्रोमो और आई है तो आइडो। ओके, समझ गए? और कभी भी आईयूपीएसी बनाने के लिए याद रखिएगा इस नियम का प्रयोग करिएगा। सबसे पहले पूर्व लग्न, फिर कार्बन की संख्या, फिर अनुलग्न। अगर आप इस हिसाब से चलेंगे तो 100% बता, बता रहे आप सक्सेस होंगे, चीजें आपको समझ में आएंगी। अगर इसमें कोई डाउट्स होगा तो बिल्कुल नहीं आएगा, बता दे रहे हैं। इसके बाद हमने देखा कि इन्हें मुख्यतः तीन प्रकार में बांट दिया गया, एक प्राथमिक एल्किल, एक द्वितीयक और एक तृतीयक। प्राथमिक वाले को एक डिग्री बोला, एक डिग्री की पहचान आर, आर देखो एक बार, और एक क्रियात्मक समूह। अगर हम द्वितीयक की बात करें तो आर और आर डैश, आर अपनी जगह फिक्स है, एक आगे आ गया आर डैश, इस आर की जगह ही रखेंगे सी एच थ्री। उसी तरह अगर हम आर डबल डैश की बात करें, देखिए आर अपनी जगह फिक्स है, एक आर एक आर डैश आ गया, तो ये फिक्स है कि ये तीन भागों में टूटेंगे, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। बताइए क्या ये बात समझ में आ गई? तो उम्मीद करते हैं यहां तक समझ में आया होगा। जो होमवर्क दिए उस होमवर्क को याद कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, thank you so much, bye bye. अगर आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा। जो लोग अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम लोग स्टेप बाय स्टेप ऐसे आगे बढ़ते जाएंगे और नई नई चीजें आती जाएगी। चलो ठीक है, बाय बाय।